ગુજરાતમાં ત્રીજી પાર્ટીની જગ્યા જ નથી. ગુજરાતની અંદર સીધી સ્પર્ધા બે પાર્ટીઓ વચ્ચે રહી છે. પહેલા જનતા પાર્ટી હતી ત્યારે જનતા પાર્ટી કોંગ્રેસની વચ્ચે રહેતી, ભારતીય જનતા પાર્ટી સ્લોલી આગળ વધતી હતી. અને જનતા પાર્ટીને કોંગ્રેસના મર્જર પછી ભારતીય જનતા પાર્ટીને કોંગ્રેસની વચ્ચે હંમેશા સ્પીડ.
The Live TV, सच सबसे आगे।
नमस्कार, the live TV आप देख रहे हैं, आपके साथ मैं हूं आदित्य कुमार। गुजरात चुनाव की अधिसूचना जारी हो गई है। 8 दिसंबर को नतीजे आएंगे, उससे पहले पार्टियों ने जोर शोर की तैयारी शुरू कर दी है। लेकिन इस बीच बीजेपी को कांग्रेस से डर लग रहा है। पहले भी नरेंद्र मोदी जी कह चुके हैं कि हमें कांग्रेस की रणनीति से बचकर रहना होगा, कांग्रेस अभी शांत है, इसका यह मतलब नहीं है कि कांग्रेस मजबूत नहीं है। और अब अमित शाह जी भी ये कहने लगे हैं कि हमारी लड़ाई आम आदमी पार्टी से नहीं है बल्कि कांग्रेस से है। यानी आप समझिए, जिस कांग्रेस मुक्त भारत का सपना भारतीय जनता पार्टी देख रही थी, कांग्रेस को समाप्त कह रही है, कांग्रेस की भारत जोड़ो यात्रा पर बीजेपी के प्रवक्ता टिप्पणियां कर रहे हैं, उसी कांग्रेस से फाइट मान रही है भारतीय जनता पार्टी गुजरात में। हम आपको अमित शाह जी का वो क्लिप सुनाना चाहते हैं जिसमें वो एक न्यूज चैनल पर बैठे हुए हैं और न्यूज चैनल पर बैठे हुए वो साफ तौर पर कह रहे हैं कि तीसरी कोई पार्टी गुजरात में आ ही नहीं सकती है। गुजरात में यानी आम आदमी पार्टी से उसकी फाइट नहीं है, उसकी फाइट गुजरात में कांग्रेस से है। यह बात खुद अमित शाह भी मानने को तैयार हो गए हैं। जरा आप इस वीडियो क्लिप के माध्यम से देख लीजिए।
ગુજરાતમાં ત્રીજી પાર્ટીની જગ્યા જ નથી. ગુજરાતની અંદર સીધી સ્પર્ધા બે પાર્ટીઓ વચ્ચે રહી છે. પહેલા જનતા પાર્ટી હતી ત્યારે જનતા પાર્ટી કોંગ્રેસની વચ્ચે રહેતી, ભારતીય જનતા પાર્ટી સ્લોલી આગળ વધતી હતી. અને જનતા પાર્ટીને કોંગ્રેસના મર્જર પછી ભારતીય જનતા પાર્ટીને કોંગ્રેસની વચ્ચે હંમેશા સીધી સીધી સ્પર્ધા.
तो आपने देख लिया कि अमित शाह जी भी ये कह रहे हैं कि हाँ, कांग्रेस अच्छा परफॉर्मेंस कर रही है, यानी कांग्रेस जमीनी स्तर पर भारतीय जनता पार्टी को चोट दे रही है। अब आप समझिए कि जब भारतीय जनता पार्टी के बड़े-बड़े नेता, अमित शाह को ले लीजिए, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को ले लीजिए, वो भी अब कांग्रेस की रणनीति से डरने लगे हैं, क्योंकि कांग्रेस में ऊर्जा भर रही है भारत जोड़ो यात्रा। भारत जोड़ो यात्रा में जिस तरीके से कन्याकुमारी से चली यात्रा अब तेलंगाना पहुंची है, तेलंगाना में पहुंचते पहुंचते जिस तरीके से जन सैलाब देखने को मिला है, जिस तरीके से लोगों का हुजूम देखने को मिला है, इससे कांग्रेस के कार्यकर्ताओं के साथ साथ कांग्रेस के वोटर्स में भी उत्साह आ गया है कि कांग्रेस एक बार जीवंत खड़ी है। इसीलिए भारतीय जनता पार्टी के अंदर ये बौखलाहट दिखाई दे रही थी। वो लगातार कांग्रेस की भारत जोड़ो यात्रा पर टिप्पणी कर रही थी और ये सवाल उठा रही थी कि गुजरात में राहुल गांधी नहीं आ रहे हैं, गुजरात में प्रियंका गांधी नहीं आ रही हैं। लेकिन आप जरा इस बात को बखूबी समझिएगा कि गुजरात में राहुल गांधी भी रैली नहीं करने गए, गुजरात में प्रियंका गांधी भी नहीं गई, लेकिन फिर भी गुजरात में बीजेपी ये मानकर चल रही कि कांग्रेस वहां मजबूत है, क्योंकि कांग्रेस जमीनी स्तर पर काम कर रही है। अशोक गहलोत को जिम्मेदारी दी गई है, अशोक गहलोत को चुनाव का प्रभारी गुजरात का बनाया गया है और अशोक गहलोत अपने पूरे मंत्रिमंडल के साथ वहां के लोकल मुद्दों को उठाकर कांग्रेस को मजबूत बनाने की पुरजोर कोशिश कर रहे हैं। और यही, यही चीज है कि अब यह डर लगने लगा है।
तो आप ये बात समझिए, जिस कांग्रेस मुक्त भारत की बात हमेशा से करती रही है बीजेपी, जिस कांग्रेस को बेहद कमजोर समझती रही है, उनके राष्ट्रीय नेता पर लगातार जो है राहुल गांधी पर प्रहार करना कि राहुल गांधी कभी चुनाव नहीं जीत पाते, राहुल गांधी के अंदर लीडरशिप क्वालिटी नहीं, राहुल गांधी के बारे में पता नहीं क्या-क्या व्यक्तिगत टिप्पणी करते रहते हैं। अब इन लोगों को भी समझ में आने लगा है कि नहीं, कांग्रेस एक बार फिर से मजबूत हो रही है। और ये बात वो लोग भी कह रहे हैं जो लोग कल तक कांग्रेस पर हमला बोलते थे। बाबा रामदेव साहब, आप याद है बाबा रामदेव के बारे में? बाबा रामदेव ने क्या कहा? राहुल गांधी को अच्छा व्यक्तित्व वाला बताया और कहा कि जो लोग कांग्रेस मुक्त भारत का सपना देख रहे थे उनके सपने अब पूरे होने वाले नहीं हैं। यानी इशारों ही इशारों में भारतीय जनता पार्टी पर बड़ा प्रहार भी बाबा रामदेव ने कह कर दिया था। बाबा रामदेव ने इशारों ही इशारों में कह दिया था कि कांग्रेस मजबूत हो रही है और कांग्रेस मुक्त भारत नहीं होगा। अब यही ऊर्जा दिखाई दे रही है और शाह की जुबानी में भी। अमित शाह जी जो कह रहे हैं वो ये मानकर चल रहे हैं कि उनकी असली फाइट जो है वो कांग्रेस से ही होनी है। उनकी असली लड़ाई जो है वो कांग्रेस से, क्योंकि कांग्रेस अब मजबूती दिखा रही है। कांग्रेस की लीडरशिप क्वालिटी में जिस तरीके का सुधार हुआ है, जिस तरीके से भारत जोड़ो यात्रा का असर है, वो जगह जगह दिखाई दे रहा है। हमने एक महिला की बाइट आपको सुनाई थी, हमने एक बयान भी आपको सुनाया था, उसमें वो गुजरात की महिला थी, वो भावनगर की महिला थी और भावनगर की महिला बीजेपी को बिल्कुल भी भाव नहीं दे रही थी। वो महिला कह रही थी कि राहुल गांधी की तरह नेता होना चाहिए जो लोगों को गले लगाए, लोगों से प्यार करे। तो आप समझिए, भारत जोड़ो यात्रा तेलंगाना में है, लेकिन तेलंगाना से असर गुजरात और हिमाचल प्रदेश में दिखाई दे रहा है कांग्रेस की मजबूती का, क्योंकि राहुल गांधी के अंदर रोजाना वो नई ऊर्जा देखकर भारतीय जनता पार्टी के नेताओं की टेंशन लगातार बढ़ती चली जा रही है कि ये इंसान इतनी ऊर्जा लाता कहां से है। रोजाना वो नई ऊर्जा के साथ निकलते हैं, रोजाना 25 से 30 किलोमीटर चलते हैं और पूरे डेढ़ सौ दिन का रास्ता तय करना है। ये नहीं है कि आज ही चल लेना है, कल चल लेना है या 2-3 दिन चलना है, ना, पूरे डेढ़ सौ दिन चलना है। यानी कन्याकुमारी से लेकर कश्मीर तक की ये यात्रा है जो जैसे जैसे आगे बढ़ रही है वैसे वैसे बीजेपी की टेंशन बढ़ रही है, क्योंकि आप भी जान रहे हैं 2 साल बाद लोकसभा चुनाव है और ये लोकसभा चुनाव के लिहाज से ये भारत जोड़ो यात्रा कांग्रेस के लिए बहुत महत्वपूर्ण होने वाली है। और ये जो छोटे-छोटे क्वार्टर फाइनल्स मैचेस हैं, चाहे वो गुजरात का चुनाव हो, हिमाचल प्रदेश का चुनाव हो, ये सब क्वार्टर फाइनल मैच अगर जीतते रहेंगे तो फिर आने वाले जो फाइनल मैच है उसमें भी कांग्रेस एक अच्छा प्रदर्शन कर पाएगी। अगर हम गुजरात की बात करें तो गुजरात में जिस तरीके से डर का माहौल बना हुआ है, जिस तरीके से आम आदमी पार्टी भी वहां प्रचार प्रसार कर रही है, आम आदमी पार्टी भी सॉफ्ट हिंदुत्व के राह पर चल रही है। बिल्किस बानो पर एक शब्द आम आदमी पार्टी के नेताओं की तरफ से नहीं बोला जाता। जब डिप्टी सीएम से सवाल होता है, डिप्टी सीएम शिक्षा की बात करने लगते हैं। ये अपने मतलब भले के लिए जब इनको जैसा मुद्दा चाहिए वैसा मुद्दा बनाने की कोशिश जो है गुजरात में आम आदमी पार्टी कर रही है। और आम आदमी पार्टी ने यही ट्वीट किया है, ये आम आदमी पार्टी ने ये वीडियो ट्वीट करते हुए लिखा भी कि आपका इतना डर है कि कांग्रेस मुक्त भारत का नारा देने वाले अमित शाह खुलेआम कांग्रेस के लिए बैटिंग कर रहे हैं। ये आम आदमी पार्टी कर रही है। लेकिन कौन किसके लिए बैटिंग कर रहा है ये तो चुनाव के नतीजे जब स्पष्ट रूप से सामने आएँगे सबको पता हो जाएगा। लेकिन गुजरात चुनाव में बीजेपी की टेंशन इसलिए बढ़ी हुई क्योंकि यहाँ पर न राहुल गांधी जा रहे हैं, न सोनिया गांधी जा रही हैं, न प्रियंका गांधी जा रही है, न गांधी परिवार से कोई भी नहीं जा रहा है। अब इसका सीधा सीधा मतलब है, क्योंकि प्रधानमंत्री हर बार गुजरात के चुनाव को राष्ट्रीय मुद्दों पर लेकर आते हैं और कांग्रेस शायद ये चाह रही है कि इस बार का चुनाव जो है वो क्षेत्रीय मुद्दों पर होना चाहिए, प्रादेशिक मुद्दों पर होना चाहिए, ना कि राष्ट्रीय मुद्दे पर। क्योंकि पिछले बार के चुनाव में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बनाम गांधी परिवार पूरा चुनाव हो गया था, गांधी परिवार पर हमला ये वो करके हमला बोल के ये पूरा चुनाव कराया गया था। और इस बार इस चुनाव को उस दिशा में ना ले जाने की पूरी कोशिश कांग्रेस की है। कांग्रेस इस बार स्थानीय मुद्दों पर चुनाव लड़ रही है, इसलिए राहुल गांधी नहीं जाने वाले हैं गुजरात, इसलिए शायद प्रियंका गांधी भी नहीं जाएँगी गुजरात की, ताकि कुछ भी मौका घेरने को मिले बीजेपी की तरफ से। इसलिए बीजेपी अब स्थानीय मुद्दे, जो सबसे बड़ा मुद्दा गुजरात में निकलकर सामने आ रहा है वो बेरोजगारी का, युवा काफी परेशान है और कांग्रेस वहाँ के जो है पोर्ट पर जिस तरीके से लगातार नशीली जो है ड्रग्स मिल रही है, नशीली सामग्रियाँ मिल रही है, उसको लेकर कांग्रेस लगातार जो है सवाल उठा रही है गुजरात में आखिरकार जो अडानी के पोर्ट पर इतनी भारी मात्रा में ड्रग्स क्यों पकड़ी जा रही है, इन सब मुद्दों को उठा रही है। तो गुजरात में बीजेपी के लिए टेंशन बढ़ी हुई है। वहीं अगर हिमाचल प्रदेश की भी थोड़ी चर्चा कर लें हम, तो हिमाचल प्रदेश में बीजेपी के अपने लोगों ने ही मुसीबत खड़ी कर रखी है। यानी ये जो दोनों क्वार्टर फाइनल होने जा रहे हैं वो दोनों ही बीजेपी के टेंशन बढ़ा रहे हैं। गुजरात में हालात ये है, गुजरात में कांग्रेस सक्रिय नहीं दिखाई दे रही है ऊँचे स्तर पर, तब भी बीजेपी को डर लग रहा है कि गुजरात में एक नई रणनीति के साथ कांग्रेस काम कर रही है जो बीजेपी की मुश्किलें बढ़ा रही है। प्रधानमंत्री भी चिंतित हैं और अमित शाह भी को, को भी चिंता है। अमित शाह भी कह रहे हैं कि हाँ कांग्रेस से ही हमारी फाइट है, तीसरी कोई पार्टी यहाँ आ ही नहीं सकती है, मतलब आम आदमी पार्टी से नहीं, त्रिकोणीय मुकाबला नहीं, यहाँ एक मतलब आप समझ लीजिए कि कांग्रेस और बीजेपी के बीच ही मुकाबला है, यहाँ कोई त्रिकोणीय मुकाबला ऐसा कुछ नहीं दिखाई दे रहा है। वहीं अगर हिमाचल प्रदेश में मामला कुछ अलग निकलकर सामने आ रहा है, क्योंकि वहाँ पर मिथक भी है कि हर पाँच साल में सरकार परिवर्तित हो जाती है। दूसरा ये कि भारतीय जनता पार्टी ने इतने नेताओं के टिकट काट दिए कि उन नेताओं की नाराजगी भी स्पष्ट रूप से सामने आई है। वहाँ पर कम से कम 12 लोग, मतलब 12 से ज्यादा लोग नाराज चल रहे हैं। कई लोगों को मनाने की कोशिश हुई, आधा दर्जन के ऊपर तो कार्रवाई भी हो गई, पार्टी से निष्कासित भी कर दिया गया, लेकिन फिर भी अभी तक वहाँ पर ऐसी कोई स्थिति नहीं दिख रही जहाँ पर सेफ सीट से चुनाव कोई लड़ रहा हो। सब जगह जो है स्थितियाँ यही है कि विरोध का सामना भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशियों को करना पड़ रहा है। तो अंदाजा आप लगा सकते हैं किस तरीके का माहौल हिमाचल प्रदेश में बना हुआ है। तो इसीलिए बीजेपी के लिए टेंशन है, क्योंकि हिमाचल प्रदेश में अपनों ने टेंशन बढ़ा रखी है और गुजरात में कांग्रेस की एक अलग तरीके की रणनीति ने बीजेपी की टेंशन बढ़ा रखी है। तो the live TV को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब जरूर करिए, बेल आइकन दबाइए ताकि सच खबर आप तक पहुँचती रहे। नमस्कार।
The live TV, सच सबसे आगे।